मौसम के बदलाव के अनुसार कई कीड़े मकोड़े घर में चाहें या ना चाहें वो आ ही जाते हैं, जिनका डंक दर्दनाक तो होता ही है, साथ ही उसका जहर भी काफ़ी समस्याएँ उत्पन्न करता है। उन्हीं में से एक है kankhajura, जो कि काटने के साथ-साथ कभी-कभी शरीर में चिपक जाता है या फिर कान में घुस जाता है। तो ऐसी स्थिति में kankhajura अगर काट ले या चिपक जाए या कान में घुस जाए तो कौन से आपको घरेलू इलाज जो है तुरंत करने चाहिए, और हम उसके बाद बात करेंगे कि इसको घर में आने से किस तरीके से रोका जा सकता है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि अगर kankhajura काट ले तो या चिपक जाए तो उसका घरेलू उपचार क्या हो सकता है। सबसे पहली बात, अगर kankhajura किसी के कान में घुस जाता है तो तत्काल पानी में सेंधा नमक मिलाना है और फिर उस पानी को कान में टपकाएं। वो क्या होगा, कान में मर जाएगा और पानी के साथ बाहर निकल जाएगा। तो वहीं अगर kankhajura किसी अंग से चिपक जाए, अक्सर देखा जाता है कि kankhajura हाथ या पैरों पर अगर हमारे चलते हैं तो वो चिपक जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में उसके मुंह पर चीनी या फिर भूरा डालें, वो तुरंत भाग जाएगा। अगर kankhajura किसी को काट लिया है तो आपको क्या करना है, हल्दी लेना है, सेंधा नमक लेना है। इसको क्या करना है, कूट पीस लेना है अच्छी तरीके से और कपड़े से छान लेना है ताकि एकदम बारीक कण उसका निकल जाए। और फिर गाय के घी में मथ कर उसको लेप बनाना है और जहाँ पर kankhajura काटा है वहाँ पर उसे लगा लेना है। इससे उसका विष तुरंत ही खत्म हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो कोई भी विषैला कीड़ा हो, चाहे बर्रे हो, kankhajura हो, बिच्छू हो, इसके काटने पर प्याज को पीस कर उसका लेप लगाना चाहिए। तो अब बताते हैं आपको दो ऐसे बेस्ट तरीके जिसके बाद जो है आपके घर में कभी भी kankhajura नहीं दिखेगा। तो पहला जो तरीका है वो है नमक और सिरके का पानी। कान खजूरे को सबसे ज़्यादा दिक्कत नमक से होती है। जब kankhajura काट भी लेता है तो और या फिर स्किन से चिपक जाता है तो भी हम नमक का इस्तेमाल करते हैं। तो वहीं अगर आपको घर में बिल्कुल नहीं चाहिए कि हमारे घर पे kankhajura आए ही ना, तो आप नमक के साथ सिरके का जो है मिश्रण तैयार करके एक स्प्रे बनाएंगे। इस स्प्रे में क्या करना है, आपको सबसे पहले नमक लेना है, फिर सिरका लेना है, उसके बाद सिरका लेने के बाद इसमें डेटॉल मिलाना है। डेटॉल अब तीनों चीज़ें मिलने के बाद जो है आपका मिश्रण पूरी तरीके से तैयार है। इसको स्प्रे बोतल में भर लेना है और इसको आपको नियमित रूप से जहाँ पर भी नमी वाला स्थान है वहाँ पर इसको आप नियमित रूप से स्प्रे करें या फिर आप इससे पोछा भी लगा सकते हैं। दोनों ही विधि से आप कान खजूरे से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो वहीं दूसरा तरीका है रिफाइंड ऑयल का। रिफाइंड ऑयल एक ऐसी चीज़ है जिसकी महक से आकर्षित होके आते हैं सारे के सारे कान खजूरे। तो अगर आपके घर के गार्डन में या बाथरूम में जहाँ पर भी नमी वाला एरिया है और वहाँ पे kankhajura दिखता है तो आप एक छोटे से डब्बे में रिफाइंड ऑयल रख दें। kankhajura घर में कहीं पे भी छुप कर बैठा हो, लेकिन वो रिफाइंड ऑयल की महक से बिल्कुल आकर्षित होकर उस बर्तन के पास ज़रूर आएगा और जब वो वहाँ पर आएगा तो उस तेल में ही डूबकर मर जाएगा। तो ये दो तरीके हैं जिसका इस्तेमाल करके आप इससे कम्प्लीटली छुटकारा पा सकते हैं।